जहें दोस्तों स्वागत है आप लोगों मेरे चैनल की एकवान है यह वीडियो में सो यह है Citroen की C3 Small SUV जो की Citroen ने इंडिया को दिमाग में रख के डेवल अप करी है और इसका ग्लोबल डेबियो भी कुछी दिनों पहले हुआ था तो आज की वीडियो में इस वीडियो के बारे में डीटेल में आपको बहुताने वाला हूं तो एंड तक इस वीडियो को जरूर देखना है वीडियो के बात करें वीडियो के बारे में इसमें आपको split headlamp setup देखनो मिलता है उपर की तरफ आपको LED daytime running lights उसी में आपको turn signals भी देखने को मिल जाएंगे और Citroen की जो grills ही है वो connect होती है एं LED DRLS के साथ as well as the headlamps के साथ तो आप headlamps में भी देख सकते है LED daytime running lights signal मिल जाती है उसी के नीचे आपको fog lamps देखनो मिल जाते है and this dual tone color looks quite good जैसे कि आप देख सकते है roof जो है and काफी accents जो है this vehicle के वो orange finish में देखनो मिलते हैं whereas the body color is white and rate के बारे माथ करें, rate से कुछ ऐसी दिखती है and काफी अची looks है वैसे this vehicle की rates है क्यूंकि काफी में जो small ACVs देखते हूं उनको थोड़ा दबा दबा सो लोग दे देते है and वो काफी अजीब लगती है but this one looks quite good and यह मैंने personally spy भी करी थी अपनी आंखों से भी देखी थी it looks quite small आप spy shot भी वैसे वो देख सकते हैं जो मैंने अपने ही city में इस vehicle को देख आदा test होते वे इस vehicle का जो प्राइज है वो स्टार्ट हो सकता है somewhere between 4.5 या 5 लाक से and top model 7 7.5 लाक तरप जा सकता है because यह जो vehicle है arrival करेगी काफी vehicles को जो की रहेगी Maruti Swift Maruti की आइगनेस and even की Nissan की Magnite, Renault की काईगर को भी arrival करने वाली है vehicle and अगर हम इंटेर के बारे मात करें interior भी आप तेख सकते हैं आपको orange accents interior में दिखने मिलेंगे steering wheel वही आपको C5 Aircross वाला दिखने मिल जाता है Mass FC आपको इसमें touchscreen उपर करी जाएगी with Apple CarPlay and Android Auto as well as you can see right in front of you और इसमें अगर हम इंजिन के बारे मात करें तो यह उफर करी जाएगी with a 1.2-liter petrol engine with a 5-speed manual and automatic gearbox इसमें अभी तक कुछ ही नहीं बताया वैसे तो diesel motor हम expect तो कर नहीं सकते बठा जिसमें जरूर हमें petrol engine तो देखने को मिल की जाएगा बारे मात करें लांच वीकल का हो सकता है by the first half of 2022 अभी तक वैसे Citroen ने कोई official launch date नहीं दी है अपनी तरफ से बाकि अगर इसके platform के बारे मात करें तो अगर इसके platform के बारे मात करें तो it is based on the same modular platform as the Tartac HVX तो आप अंदाजा लगा ही सकते हैं बिलकुल वैसा ही रहने वाला है and Citroen जो है इसको अपनी तरफ से small SUV नहीं बोलता है Citroen refers this vehicle as a hatchback but inspired by SUV design तो आप लोगों की वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो make sure to give this video a big thumbs up क्योंकि अगर आप like करेंगे so that helps the YouTube algorithm to recognize my channel and guys also consider rating the subscribe button as well as the notification bell ता कि आमेर येसी interesting videos पे सबसे पहले notification पासके में मिल ताम लोग से पनी येसी interesting video में till then stay home stay safe bub-bye